Left over chicken hariyali recipe से chicken hariyali kebab जो बनाए थे मम्मी ने, अभी उस कबाब को लेकर एक दूसरी रेसिपी ट्राई किया उन्होंने। ये दूसरी रेसिपी यानी पार्ट टू वाला वीडियो है। पहले की जो रेसिपी उन्होंने बनाया था उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया रहेगा और chicken हरियाली का भी लिंक है, तो आप लोग जाके चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले chicken को श्रेड करके बॉयल्ड आलू लेकर उसको अच्छी तरह से ग्रेट कर लेंगे। यहाँ पर जितनी क्वांटिटी बनानी थी उसके अकॉर्डिंग दो आलू लिया है। अब इसमें थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक जितना आपको चाहिए और थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर जो कि फ्रेशली ग्राउंडेड है वो मिला देना है। फिर सारी चीज़ों को अच्छी तरह से अपने हाथों के सहारे या स्पून के मदद से मिला देना है। अब इसमें थोड़े से वेजीज ऐड करने हैं, जिसके लिए chopped onions, green capsicum and tomatoes मिला दिया है आलू में। आप चाहे तो बेल पेपर भी चॉप करके इसमें डाल सकते हैं अपने प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग। ये सारी वेजीज डालने के बाद अच्छे से अपने हाथों से मिला लीजिए। अब एक दूसरा प्लेट ले लेंगे और उसमें ये जो आलू का जो मिक्सचर आपने तैयार किया है उसमें से ऐसे बॉल्स बना के रफली एक एक करके आपको प्लेट में रखना है। यहाँ पे टोटल नाइन बॉल्स बने हैं जैसे आप देख सकते हैं ऑलरेडी। फिर एक बोल ले लेंगे और बोल में थोड़ा सा मैदा ऐड करेंगे। एक कप मैदा इसमें डालना है आपको और जिस कप से डालेंगे आप मैदा उसका ही आधा कप कॉर्नफ्लावर लेके डालना है। उसके बाद थोड़े से चिली फ्लेक्स ऐड कर दीजिए, थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर और सॉल्ट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल के मिक्स कर लीजिए। फिर एक दूसरे छोटे बोल में एक अंडा ले लीजिए और उसमें थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डालकर अच्छी तरह से विस्क कर लीजिए। अंडा विस्क हो जाने के बाद ये जो आपने बॉल्स जो बॉयल्ड आलू से बना के रखे थे, इनको हाथ में लेके बीच में से थोड़ा-थोड़ा इसको प्रेस करना है। ऐसा शेप देना है जैसे आप देख सकते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा भी नहीं करना है कि नीचे से मतलब फट जाए। तो ऐसे थोड़ा हल्के हाथों लेके एक एक बॉल ऐसे मतलब उठा के आपको जितने भी बनाने हैं, ठीक है, आप उसको इस तरह से शेप दे देंगे। उसके बाद जो हरियाली चिकन कबाब के जो श्रेडेड पीसेस एकदम स्टार्टिंग में ही आप लोगों ने देखे थे, वो थोड़ा-थोड़ा पोर्शन में लेके आपको इसमें डाल देने हैं।
ये कबाब को मतलब आपको ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, नहीं तो फिर क्या है वो पीछे से जो है वो मतलब फट सकता है, ये chicken भी मतलब निकल सकता है। तो इसका बड़े मतलब हल्के हाथों एकदम ध्यान से आपको एक एक करके इस तरह से एक मतलब आलू के अंदर ही ऐसे कटोरी टाइप बना के उसके अंदर ये श्रेडेड chicken आपको ऐसे करके डाल देना है, जैसे आप देख सकते हैं वीडियो में। और इसमें एक प्रॉपर शेप भी तो देना है ना हमें, तो इसलिए उसका ध्यान रखना पड़ेगा कि वो शेप ना बिगड़ जाए। अब इसमें chicken के ऊपर एक एक छोटे छोटे पीसेस में कट किए हुए जो प्रोसेस चीज़ के क्यूब्स आप देख सकते हैं, ये आप ऐड कर देंगे। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है और ये सारे रेसिपीज़ जो है मोस्टली एक्सपेरिमेंटेड रेसिपीज़ हैं मम्मी के, क्योंकि उनको खाना बनाने का एक तो बहुत ज़्यादा शौक़ है, तो इसलिए वो अपने दिमाग से ही कुछ ना कुछ नया सोच के हमेशा इनोवेटिव सा कुछ जो है वो बनाते रहते हैं। अच्छा ही है वैसे, क्योंकि इस चक्कर में मुझे भी बहुत अच्छा अच्छा खाने को मिल जाता है। <laughs> हाँ, तो ये चीज़ के जो क्यूब्स आपने ऐड किए उसके बाद आपको अच्छे से मतलब बॉल्स बनाने हैं, इसके अच्छे से शेप देने हैं, जैसे आप देख सकते हैं। और ये बनाना भी बहुत इजी है, मम्मी के सारे रेसिपीज़ जो है बहुत ही सिंपल रहते हैं, बहुत ज़्यादा कुछ मतलब एक्सेसिव कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इंग्रेडिएंट्स भी बहुत एकदम अलग-अलग से कुछ रहते नहीं हैं, मतलब इजीली अवेलेबल इंग्रेडिएंट्स एकदम कम टाइम में इजी वाले जो रेसिपीज़ हम बना सकते हैं, जो मतलब किसी किसी भी इंसान का काफ़ी टाइम सेव करे, ऐसे टाइप के रेसिपीज़ वो बनाते हैं। हाँ, तो अब सारी चीज़ों को इस तरह हमें इकट्ठा कर लेना है और एक एक ये जो आपने पटेटोज़ के मतलब ये जो बॉल्स जो बनाए थे बॉयल्ड आलू के, उसको ऐसे एग में इस तरह से डिप करके और फिर जो मैदा और कॉर्नफ्लावर वाला जो मिक्सचर है इसमें डाल देना है। ऐसे करके एक एक बॉल को आप ऐसे मतलब सेम प्रोसेस में आपको रिपीट कराना है। पहले एग वॉश और उसके बाद मैदे का मिक्सचर, ऐसे करके जब रेडी हो जाएंगे तो ये कुछ इस तरह से दिखेंगे। अब ये रेडी हो जाए तो एक कढ़ाई ले लीजिए और उसमें रिफाइंड ऑयल ऐड कर लीजिए। ऑयल को थोड़ा ज़्यादा ही रखना है क्योंकि हल्का मतलब थोड़ा-थोड़ा ऐसे डीप फ्राई करना है हमें, इसलिए। अब ऑयल में हम लोग एक क्यूब बटर भी डाल देंगे। जब ये अच्छे से गर्म हो जाए तो ये जो आपने बॉल के शेप में मतलब जो cutlets टाइप का बनाया था, एक एक करके तेल में आप फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा एक ही बार में हमें फ्राई नहीं करना है। ये cutlets को हमें दो बार फ्राई करना है, तो एक बार ऐसे फ्राई करके आप रख देंगे प्लेट में और फिर से लेके दोबारा इसको फ्राई करेंगे, तो ही इसका जो स्वाद है ना वो अच्छा आएगा। इसमें कोई ब्रेड क्रम्स वैसे यूज़ नहीं किए हैं जिसकी वजह से ये क्रिस्पी नहीं बनते, लेकिन ऐसे बहुत सही स्वाद होता है। तो अगर आपको बहुत ज़्यादा ऐसे मतलब cutlets खाने का मन हो लेकिन घर पे ब्रेड क्रम्स अवेलेबल ना हो, तो आप इस तरह से बना के खा सकते हैं। काफ़ी सही लगता है, टेस्टी लगता है और snacks के लिए तो मैं बोलूँ मतलब परफेक्ट रेसिपी। घर पे अचानक गेस्ट्स आ गए अगर आपके और मान लो कि पहले से कबाब जो है वो बन के रेडी है, तो ये बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और आप बहुत ही कम समय में ये बना के तैयार कर सकते हैं। तो ये हमारे बेहतरीन से जो cutlets हैं वो बन के रेडी हो गए हैं। आप देख सकते हैं ये काफ़ी सही रहता है और अंदर से भी थोड़ा चीज़ी होता है क्योंकि आपने ऑलरेडी इसमें प्रोसेस्ड चीज़ का जो क्यूब है वो डाला हुआ है। ये इसका फाइनल लुक है। टेस्ट में बहुत बढ़िया होता है। ये वेजीज़ जो है ये काफ़ी ज़्यादा मतलब you know flavour मतलब बहुत अच्छा ऐड करते हैं। थोड़े थोड़े क्रंची भी होते हैं, क्रंचीनेस रहता है मतलब कैप्सिकम और अनियन की। तो इसको आप केचप के साथ, जैसे हमने रेड चिली सॉस के साथ खाया था, आप टमाटो केचप के साथ या अपने अकॉर्डिंग कोई भी सॉस मेयोनीज़ वगैरह के साथ इंजॉय कर सकते हैं। Thanks for watching.